नवजार दोसुशोड़ा का वरंग मुल कितना होता है अभी हम निकालना सिखेंगा और अंडूर्ट का मतलब क्या है इसकी घात एक बटे दो यहां पर कौन सा विदी कामें लेना है अपना भाग विदी कामें लेना है करेंगे क्या बिल्कुल सिंपल है देखें आपको राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड के और आगे बढ़ना है दो यहां को सबस्क्राइद आन्ड लें उसका भी आपको और अमलें निकालेंगे क्योंकि आपको step मालूम है संख्या बदल जाएगी तरीका तो भी रहेगा ठीक है अब देखे इसके लिए हम एक से लेकर 9 तक एक ऐसी संख्या लेंगे जिसका खुद के साथ गुणा करने पर जैसे 9 गुणा 9 लेते हैं 81 या आपका 92 से बड़ा ना हो तो 9 गुणा 9 ले रहे हैं तो इससे बड़ा ने तो सिंपल है जब भी 81 से बड़ी संख्या होगी या 81 तक की जो संख्या है 81 या 81 के बाद ऐसे समझे 81 या 81 से बड़ी ऐसे समझे बड़ी संख्या उसके लिए 9 लेंगा डारेक्ट है आप मैं पता है ठीक है तो 9 गुड़ा 9 81 इसको एक वार यहां लिख देंगे इसको कैसे समझेगे कि step first में संख्या का चुना किया संख्या का चुना कुरते हैं समय क्या ध्यान रखते हैं ऐसी संख्या लेंगे एक से लेके 9 तक खुद के साथ गुणा करने पर less than 92 मिले 92 से बढ़ाना हो उसके बाद इनका गुणा यहां लिखते हैं अगले step है इसको जोड़ना है और इसको गटाना है उपर से जो दो अंख है इसको अंडरलाइन कर रखा उसको यहां नीचे ले आएंगे ठीक है अब इसके साथ कौँची संख्या लें उसका गुणा करें किसे बढ़ा नहीं है यही वही step repeat हो रहा है यहां पर क्या करेंगे संख्या लेंगे फिर यहां पर जैसे 6 लिया 6 का यहां क्या क्या था गुणा तो यहां भी गुणा करेंगे बस ध्यान क्या रखना है, यहां तो संख्या लिया, खुद के साथ गुणा किया, बस यहां तरही है, कि संख्या इसके साथ लिख रहे हैं, उसका गुणा करें, कितना आ गया, एक्जेक्ट हमें यही मिल गए, किसको लिए हमने, 6 को तो यहां लिख दो, फिर अम भई, घटा और जोड़ना, घटा ना जोड़ना, घटा यह कुछ नहीं, आगे कोई संख्या के नहीं, तो डिवाइड कंप्लीट होगे, यह जो वैली निकला कितना, 96, यह आपका 9216 का वरगमुल है,